लीजी आपके सामने सांग शुरू मेरे महरवानों महाभार्थ प्राण का एक साब के सामने महाभार्थ के वनपरव वनपरव में पाचोपाडव छटी द्रोप तीवनवास को चले जाते ही बारा साल का दिशोटा काटने के लिए द्रियोध हन की तरब से एक सरत और धी तहिरवास साल अग्यादवास अगर अग्यादवास एक साल में कही भी मिल जाओगे तो तुम्हें बारा साल का दिशोटा अपून है मिल जाएगा मेरे महरवानों बार वार बारा साल पूरे होने को हैं तहिरवा लगने को है पाँच ओ पाणव द्रोपती बन में बैठ करके रोने लग जाते हैं भी प्रमात्मा हम या जात्वास कहां निकालेगे कहां जाएंगे द्रियोधन के सिपाई हमें सुंगते पिर रहें ढूंडते पिर रहें मेरे महरवान उसी समय भगवान किर्शन उन से मिलने के लिए बन में आ जाते हैं पाँच ओ पंड़ों का प्रणाम करके फिर बात में द्रोपती जितर बढ़ जाते हैं द्रोपती किर्शन को दे करके रोने लग जाती है मूँ बोले भाई थे कि बहिया आज तक इस प्रणाम कोई इस तरी दुखिया नहीं हुई होगी एक रोज उधिश्टर रोया था भगवान किर्शन के सामने कि मेरे जैसा अन्याई राजा यहां पैदा नहीं हुआ होगा उस समय भगवान किर्शन उनको व्रधास्वरिशी के आस्रम में लेकर गए और व्रधास्वरिशी ने युधिश्टर का युधिश्टर की यह सन से दूर करने के लिए उनको नल दम्यंती की गता सुनाई थी आज द्रोपती रो रही थी कि मेरे शमान कोई दुख्या इस्त्री पैदा नहीं हुई होगी उसे लेकर के मारकंडे रिशी के आस्रम में जाते हैं आर मारकंडे रिशी से बताते हैं कि महराज कि द्रोप्ती कहती है कि मेरे शमान कोई दुख्या इसतरी पैदा नहीं भी होगी मार्कंडेर इसी अपने चन्डों में बिठा लेते हैं द्रोप्ती को भगबान कृषन पाँचों पनाड़ों भी बैड़ जाते हैं मार्कंडेर इसी चालू करते हैं कथा कि बेटी आज ही नहीं आने वाले समय कल्यूग में भी अगर यह चार कथाइं गाई जाएंगी तो कुछ समय के लिए कल्यूग महाराज का वास खतम ऑ जाएगा एक धरम की कथाद चालू करते हैं द्रोपती का संसे दूर करने के लिए क्या बेटी शालब देश चाहां के राजा धुमत्सैन महराज का धुमत्सैन महराज की राणी जिसका नाम सप्धा नेत्रों से दोनों राजा राणी अंदे मेरे महरवानों कुछ समय के बाद वहाँ पर नार्द मुनी पढ़ार जाते हैं मेरे महरवानों नार्दमुनी के आगवन से दो नाराजारानी उनकी पूजार्शना करते हैं उसके बाद में रारानी रोने लग जाती क्या बहराज, हम निपुत्रे ही इस दुनिया से चले जाएंगे नार्दमुनी के आशिरवाद से एक लड़का पैदा होता है नो दस मास के बाद जिसका नाम निकाला जाता है सत्यवान आपके सामने सत्यवान सावित्री की धर्म का था मेरे महरवानों कुछ समय बाद जब लड़का दस वारे साल का हो जाता है उसी दिर्मार में एक मंत्री जिसका नाम चोन रहा है राज पर गल्ट नजर हो जाती है क्यों ना राजा राजा राणी को खतम कर दिया जाए राज कुमार को खतम कर दिया जाए और इस राज पर कमजा कर लिया जाए रानी सभ्या के इंग ये बात कानों तक पहुंच जाती है राजा और राजकुमार को पास बुला करके बताती है कि महराज हमाना चोड़ राए मंत्री हमें मारना चाहते हैं राजकुमार को ले करके और महल के शुरंग के रास्ते से बन में निकल जाते हैं यहां से कथा चालू होती है, एक बार सभी जय का नारा भूमी पवित्रात्मा की सुद्धी, सभी जय का नारा लगाएंगे बाल्या। शंकर भगवन की हैंशा लुद्धी जय हो। आपको landis 2 package मूद्धी जय हो। आपको landis 2 package की सुद्धाओंगा। यहांशारा, सभी जय का नालोय करफोड़ से जय करफोड़ सुद्धाओंगे जेहो ओहो उरे नाओ येस अंदे हाँ ये हैं हमारा सामने छोड़ा बेटे सत्यवाद मैं ने कहा पिता जी को प्रणाम चरण जी हो रहा हु बेटे अंदे मैसू पिता जी ये तो मेरी मां का सर है मैं हूँ इधर पिता जी आप कुवर्ण में लेकर क्या आगया हूँ मैं अब उसे बताईए उसे क्या करना चाहिए बेटे आप जंगल ब्याबान में तो लियाए हो यहाँ पर हमारे खाने पीने रहने सेहने फैरने का प्रबंद करना है और प्रबंद किस प्रकार से करना है आप एक राजा के बेटे हो आप एक अच्छे परिवार से हो आपने अच्छी तालिम पाई है बेटे परवरिश इस प्रकार से करना है कि कभी किसी का आपके जरिये से दिलना दुखे और तुम्हारे खानडान पर कोई कालिस ना पोती जाए और तुम्हारी मा तुम्हारे को बेटे समझा देगी अंदे मारा चुरा बहुत समझदार है ठीक है अराम करो मैं समझाती हूँ माताजी कि कुछ कहने चाहती है आप याबान जंगन में आचुके हो लेकिन इस याबान में गुजारा कैसे होगा कैसे होगा माताजी वो मैं आपको चार बात में समझाओ क्या करना है क्या हो साथो कभी गर्मी कभी सर्दी कभी गर्मी कभी सर्दी ये खुदरती के नजार है प्यासुन को भी लगती है जो दर्या के किनारे हैं और सत्यवान मारे ठैरन का इंतिजाम करिए और सत्यवान मारे ठैरन का इंतिजाम करिए प्रकी से गुजरे चाल जाबन में पान करिए सत्यवान मारे ठैरन का इंतिजाम करिए प्रकी से गुजरे ठैरन का इंतिजाम करिए संतों का ससंग तू पढ़ में सरका बजन करा कर हरी रंग में रंग में तू प्रणयों में सीखे करने योगी कैसा आंग तू मारे घर पसने का इंतिजाम करिए सत्यवान मारे ठैरन का इंतिजाम करिए और ये पांच्शो रुपे अमारे बहुत ही अजीज मेरे भाई हमीत तुद्दार्शाप ऐस्य हमारा शमान करते ध्यरे बाद नमबर दो कि बात मा आदा जीफ मात्मा पर मात्मा और मात्मा पर मात्मा के छोटा कर जाँ आपने वह करता धरता रहे दुल्या के इनसा अपने तरम के आधीन रहे छोड़े बेटा बापने और मत्मा पर मात्मा और मत्मा पर मात्मा मा पापने ना पत्मा मैं करें और जिश्चे मुझे चार जापने आपने करें ओ, सब तेरे वान रहे, तेरे निकाब इस जान करे नमर दिन इस्वर की और इस्वर की तयाते बारे गंदा बिला रहेन का मारा तेरा कान के था इतना दुखे सेहन का जोटासा सवान बेटा तेरे समी कहन का जोटासा सवान बेटा तेरे समी कहन का और जोपडी मैं और रहेन का विस्राम करिये और जिस्राम कुझे चार जापने में का विस्राम करिये लाला लाला आए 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 लालिये अगवार में पंच उखरी की रोक मने डांट ले प्रम ज्यान न में ओगाना जनमी तेरा जागाना समशाण में मन पड़ में सरके और ज्यान में सुबह शाम में करिये जीते गुजरे जाल जाबन में में करिये नमर चार में क्या पता है माताजी आपने गुरू चंदरलाल सुर्तिलाल ये भगवान में पांचो वरती रोकमनडाट ले बिर्मग्यान में होगा ना जनम तेरा जागा ना समशान में आगर तुमने कहा वैसा मैंने किया तुम्रतू और जीने के चकर से में दूर हो जाओगे माताजी कहीं मुझे क्या करना है किसी सहर में चले जाओ किसी सेट के हाँ महां से एक डोरी कोहरा लेकर करके आओ और ब्याबान जंगन में लकिडी काटो हमारा गुजारा करो ठीक है माताजी हमारा आशिरवाद तुम्हरे साथ है मेरे महरवानों माताजी ने कहा आरो सक्तेबान चल देता है हमारे मुक्यातिती महदे क्योंकि वेस्त समय है इनका इसलिए हमारे भाई हमीद और हमारे प्रीतम भाई इनके कहने से अरे निवेद नहीं आप हमारे भाई हैं एक कलाकार जो हमारे रास्तान का बहुत महिशूर कलाकार है अभी रास्तान की टीम में ये अपने जो उज्जेन में यह बहुत बड़ा जो महाकाल का वो हुआ था तो सभी बहर देशल से पर्टिया ही थी अपने देश की भी सभी राज्यों से पर्टियां गई थी भी रास्तान की पर्टि में यह बी कलाकार about गया और इसका एक बहुत महसूर रास्तानी डान्स हमारे बुक्यातिती महदाओं के भीच में इनके स्वागत के लिए तरही एक बार जोरदार तालिस सेवास लिए जी महरबानों आपके सांग सामने फिर सांग में आजाईए बहुत बहुत भनेवाद हमारे सांजल साब का जिन्होंने चोटे से गुलाव पर आकर किये और हमारा माना सम्मान किया हमारे स्मिती के प्रधान मेरे बहुत लारले भाई प्रीतम बहुत पांच रुपे से अपने बच्छों का समान करते हैं बहुत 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 भेवाद और बहुत इमान ने कभी कभी श्रोमनी दयाचिन श्मिती हो रहा रहा है कोई बात ने लिजिए सांग आपके सामने मेरे महरवानों मा बताती है कि बेटा किसी सहर में चले जाओ और किसी सेट से डोरी और कुलहडा मांगर किलाओ और लखडियां काटकर कि सहर में बेचो हमारा गुजारा करो मेरे महरवानों उच्छा बारा साल का सत्यवान एक उचे परवत पर चड़ता है चार उत्रभनी घर दो राता है एक छोटा सा नगर उसी नजर आता है ओश शहर में जाता है एक सेट के अवेली के सामने खड़ा होकर कि आवाज मारता है सुनी शवास मनी मन में सोच जिग्या है गेर गरा सिनांगरी सत्यवान सेट की अवेली के दोर पहुंच जिग्या मैं गाओ लाला जी शितानी जी लाला जी सुने है राम चंदर की मा बोलो पुस्पा के बापू वो बाहर देख कूना रहा है मैंनी जाती नास के पीरबानी का जाड़ जाड़ बेरी हुए करे यो जाड़ जाड़ भी बेरी मर्दा का हो थारा कोई बेरी नी क्यों करें तम तो जी टी रोड़ पर खड़ी हो जाड़ भी गाटी रुख जाड़ देते ही बस बात बनाता रहे ये खड़ा मत हो लिए बाहर जाके देख जारी हूं अगर कोई कि रहा कहे तो तो भीतर ले ले अच्छा और कोई पुलिस को पिशाई है तो नू कह दिये से अगरी बादमी हो और आपके लाला जी से मिलना चाहता हूं तो लाला जी तो यहां नहीं है और अभी किसी भरत की आवाज आ रही थी अंदर वो तो मेरा छोटना छोरा बोले था यूसुब तेरा छोटा छोरा इतनी मोठी आवाज जो मैं बीरबानी सूं मोटे खरने की सू मेरा दूद खूलना से और जो भी मेरे दूद की दो डौके लेले है उसकी आवाज इसी हो जाया करें जिसी भी तरसे आ रही है तेरे तहाजोर का रिक्वेस्ट है के दो एक डौके मेरे चाचा प्यारे पे दिये तो तेरा चाचा प्यारा हाट लगानी पूल गया यो कि मा हुआ होगा आपके सामने हाट जोडता हूँ ओ पुश्मा के बढ़ू के कहे ममता की माँ बारने बोले है तने कोण कोई आया है को नाया है गिराक जानका बिजत का इजत का बी नहीं जानका भी नहीं और दुकान का नहीं कड़ों है पहार कोन यान में क्यूं किसका लूलू मेरी माँ मैं इतनी बड़ी होगी मन आज तक लूलू नहीं देख्या जब हम छोटे थे अच्छा अरोया करते हमारी मानु काया करती बेटा बाहर मतना जी नितना लूलू खाय जागा तो नास गई तो तू बड़ा ओ गया वो लूलू नहीं बड़ा होगा बात तन बना लाग ते गए हैं ढ़ने लागन भनाब लागन घंचभत से खल मवागन शोब से तानी चोर न मंएक समाना उल varit बाताए हैं योही चोर का चोर नहीं लाप मैं लागनें चोरित आवर मैं गरीब आद मीं गलीच यही लедम हर गजीः और जो ऊनान हों डाल मैं आपके पास मदद मांगने जिली आया हूँ कैसी मदद एक डोरी और कुलाड़ा पक्का चोर क्यो करें दोरी ता बंदगार कुवाड़े तक अटगा लाला ऐसा नहीं आपको डोरी कुवाड़ा चाहिए पैसे हैं लाला मेरे पास पैसे नहीं ये धरम खाते की दुकान नहीं मैंने दुकान खोल रखी कोई धरम शाला नहीं खोल रखी है अगर आपके पास पैसे नहीं है तो ये जो शाही पोशा के इसको गिर्वी रख दो लाला सर्दी कटाई में मारेगा छोरें जाड़े में कड़ो लाला मेरे पर रहम कर ले बिलकुल ये करूँगा दुकंदारी का काम है साजने घराजी एतने पाट्या और कुड़ता दे दूँगा लाला ठाक कपड़ों के बदने में डोरी और कुलहना दोगे बिलकुल अपरी बात सुन बाताईए लाला अपरी बदने में डोरी बाताईए लाला लाला हाँ बोलियो भाई मैं है मैं मैं को उठा दो इसको उठा दो हाँ बोलियो क्या कहना चाहते हो अरे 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 मैं कमी हो करी भूला और नरी गया कर लिये तो-गया ये रट तोटे में दुखिया के लख दे लगे ले अखमी करीब लाला तोटे मेंूदे ल skirt ले스타ं दोसा आधा दुखिया के लगे ले साथाए मैं आज भी करीब लाला हो दया कर लिये तोठे मैं दुख्या के लगते पहने कर लिये और गड़े मेरे जाद साब हो बाल आज सुम बिन पैशे कंगा आज सुम बिन पैशे कंगा उरते नगली लाल मेरे मत्री मचर लिये तोटे मैं दुख्या के लगते पहने कर लिये तोठे मैं दुख्या के लगते कहा अ कर लिये लाला को बहुनी है और आज अगर मा केला होता ना तो मैं तेरी दुवार पर मांगने के लिए नहीं आता आपके साथ कोई और हैं और आज तक आज चान बीन बना मैं मेरे बुक्ते मान लिए ठोटे मैं दुख्या के लगते तु कहना लिए यह रहा है और मेरे माँ बाप भी कैसे हैं आपके जो मात पिता हैं वो कैसे हैं मायन है कर्मा माडे की जिहर सबन सक गरज पेट पहडे की वो सबने गरज पेट पहडे की तोटे में दुख्या पेलते कैने गर लिये तोटे में दुख्यां पे लिख्ते कहने कर लिये साज बिन कद उती रीज नहीं और हरेकार ये होता बिन भीज नहीं और हरेकार ये होता बिन भीज नहीं और आम उसे चंदर जैसी चीज नहीं और उसे चंदर जैसी चीज नहीं दुनिया में फेलिये और ये ठोटे में दुख्यां के लते कहने कर लिये आते की गरीब लाला जया कर लिये तोटे में दुख्यां के लते कहने दर लिये लाला साज भी नहोती रीज नहीं कार ये होता बिन भीज नहीं उसे चंदर जैसी चीज नहीं चाहे दुनिया में भिर लिये तोटे में दुख्या के लते कहने दर लिये दे देना हिव तो तने इसके कपड़े भी उतर वा लिये ठीक है आप कुहारा और दोरी ले जा सकते हो पर यह बताएए आप रस्टी का और कुहारे का क्या करो गए लाइगा बद में लकडिया याज़ग और सहर में बेचूँगा अपना और अपने माभाप का पेट पालूगा तो ठीक है, आप हमारे घर पर लकडिया डाल जाना, आपको भरपेट भोजन मिल जाएगा, ठीक है, मेरे महरवानों लिए और अपनी लिए भोजन ले जाता है, मेरे महरवानों, छै वरस बी जाते हैं, अथारा साल का नौज्वान हो जाता है, एक दिन एक पेड़ पर चड़ तक कपड़ी फड़ जाते है, रहोने लग जाता है, बदन जलकने लग जाता है, नंगा हो जाता है, पैड पर चड़ा है, रहोने लग जाता है, रहे शत्यवान, क्या था तु इक राज कुमार, आज इस किसमत ने तुझे कहां पहुंचा दियो, मेरे महरमानों रोता हुआ, मालिक को याद करता हुआ अपने इतिहास को याद करता हुआ तू क्या था और क्या बैठा बैठा गा रहा था क्या रो रहा था कैसे क्या रेलो को सथ्थे माल रहा धर कैसा हुआ एलो को सथ्थे वाऽ मा बैब की ए नशी टीर बाद काटक प्या वाँ र ??? अरा शट्टे वाले मामा पागे आजना शट्टने आरे होंगे और राज करनिये एरबाल कलकडी ये कटना यारे होंगे सद्ट्रोवाने मामा पागे दुखा पटने होंगे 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 राज करनिये बाल कलकडी ये कटना यारे होंगे क्या हो इस्तादो क्या हो इस्तादो कदे कदे और राज भवाल मैं मचलू था शर्ज दह्ज पैं अज लकडी कटन आला बन ग्या मैं ये श्य अमीरी तजकाए इसबिया पान मैं मगुजर करू एर नाम ओम का बजकाए रे समके लटे मरे पाठ गए रे जाडा म मा अलडे अलज तो रे समके लटे मरे पाठ गए जाडा मा अलज तो अला चात्रे ने ने डंग और फिकरे लूले अचाटरे आने होगे राचा कर नियो महारपने भरपने अटमजने आने होगे हो राती तरड़ी हो रपारं के लखती तरड़ी तरड़ी हादे होगे तरड़ी जवासानों जय होस्ता दो जवासानों जय होगे तरड़ी हो जवासानों जय होगे दो आएंप लागो नमर दो में जो गुरुजी ने बाद बताई हर आदमी के शाथ होती है ये अगर हर आदमी के शाथ कोई बच्ची भी गया तो बगल में देखियो बगलारे के साथ जरूरू ही होगी सोला नसक्त चड़ी हवा में लोगो मान सके एरे दू समन भ्यारे हो जा और अभ्यगडी में लोगो जब आवाच अडह मानस की आवाच अडह मानस की चड़ गाम के गवांड के दस्कोस परेका हो और वो राजस्तान में चल्याजा नू पूछ ले कोई भाई रमेश कोशिक साब नजाना है नू कैगा मेरा भाई जैसागी और एक मेरे जैसे गरीब आदम के बारे में मेरे सक्ये भाई तो पूछ ले भाभु दान नजाना है मेरे सक्ये भाई ते नू भला भाई हमारे लाक के मैं डोला है नास ता यार नू इसे मैं ते को नहीं जानता है असल सत्य है ये और कोए भीना पाश बिठावे वो सत्तरू शारे हो जाना अर ब्यपत पड़ी महें एक राज करणिया एर लकने आरे हो जाना प्रिपत पड़ी महें राज करणिया लकने आरे हो जाना बड़ा गैल मरनकी मैं तरह साथ्चू, मैं तरह साथ्चू मरेगा जीवेगा उड़ा तरह साथ्चू, लेकिन गैल मरनकी जहां बढ़ते थे अजना नना आने ओगे ओर राच कर्णिये बालक लकडी कतर आले ओर राच कर्णिये बालक लकडी कतर आले ओगे जो यारे करे गए वालों के औरे थे दिल में उत्तर आए दिल में उत्तर आए दिल में उत्तर आए वो लाई के औरे थे जो जाने करते हैं वारोग के वोगोरे से बहुत ही बहुत आधनी हैं और यहीं नहीं हर्याने में नहीं पूरा हमारा जो पूर्वी रास्तान है जिने में दादाजी ने धूम मचाई हमारे रणवीर जी दादाजी प्रणजी महराज हमारे विश्पधारे उनका बहुत-बहुत स्वागत है बहुत-बहुत स्वागत ह और हमारे सहजाद पुर से दाजाजी पांसे रुपे से अपनी पार्टी का सम्मान करते हैं क्या कह दिया नमर तीन में लाकडी आके और हमारी रिकोर्डिंग कर रहे हैं मरे बड़े भाई मरे से बड़ा राड करते हैं आशिरवाद देते रहते हैं और इनके क्रपासे देखे इनके पास इनोंने मुझे दिखाया था कि पाकिस्तान तक के लोग हमारी बाते सुनते हैं और इनको धन्यवाद दे रहे थे और मेरे को भी धन्यवाद दे रहे थे बहुत बहुत धन्यवाद मेरे भाई का सौरूप शासिरवाद देते हैं का बात है आर मेरी माता जी, पृत बहुत धन्यवाद माता जी, सवरूप शी मुझे आसिरवाद देती हैं बहुत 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 धन्यवाद ठाकेश या नमर तीन में, जो हो जाके दुस्ताजो लकडी आंके फिकर फिकर मैं वो छोरा माड़ा ओग्या मेलकडी काट्टू अककरने समालू बत कोड पमाडा ओग्या अड़े चोंडराय आनंद लुट्टे मेरे चीने खाडा ओग्या जनात्या में तलवार सजे थी अज चपर कुलारा हो गया जनात्या में तलवार सजे थी अज चपर कुलारा हो गया मेरे ने ने धंग और फिकरे लूने अज चट्टने आले ओग्ये एररा चकरनी यो पालत लकली खाड़न आले एररा चकरनी यो पालत लकली खाड़न आले एररा चकरनी यो पालत लकली खाड़न आले करमा के लोग करमा के अनुसार कवर की और डबले काणी होगी रहते सहते उस सत्तेवान की सरवीश पुरानी होगी अरे महा भारत समझने आले यो कथा सुनानी होगी करमा का दूते समय और अश्वपति की अर्या सामतरी शानी करमा का दूते समय और अश्वपति की अर्या सामतरी शानी करमा के अनुसार कवर की डबल काणी होगी रहते सहते सत्तेवान की सरवीश पुरानी होगी अरे महा भारत समझने आले ये महा भारत पुरान का प्रमान है नल्दम्यंती और सत्यवान सामित्री ये महा भारत के ही प्रमान है महा भारत समझना आला ने कथा सुनानी होगी लोगोवड़ मगद देश माश्वपति की सामतरी शानी होगी इधार वुराज कुमार अपनी विप्त्या के दिन काट रहा है इधार अश्वपति महाराज की राड़ली इकलोती संतान वो सामित्री नोजवान हो जाती है नाई और ब्रहमन पुरे देश देशांत्रों में घूमाते है लेकिन कोई जोड़ी का वर नहीं मिलता है आखेर आज शामित्री अपने प्रिताश उपति से अग्या लेकर श्वम अपना जोड़ी का वर टोहरी के लिए और चल देती है देश देशांत्रों में घूमने के लिए सुनिए किस तरह से वो चलती है और कैसे हमारे महाशेजी दयानंग दयाचंजी प्रचारकशमिती आमारे भीश सभी जगे आते हैं मेरे भाई और सभी जगे मुझे लाड़ प्यार करते हैं मेरा शम्मान करते हैं मैं इनका बहुत-बहुत धनेवाद करता हूँ अपने यह दयाचंद परचार कमेटी की तरब से माश्य बाबुदान शिंग जी का नोटो की माला डाल कर स्वागत किया जब है दो जोरदार ताड़ी से स्वागत किया वा जहो ताड़ी हो जहो झाड़ी हो झालो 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 कर दो कर दो कर दो कर दो